प्रथम चरण के चुनाव का प्रचार शुरू है और पश्चिम कहा जाता है जिसके हाथ में जाता है उसके हाथ सत्ता आती है। आरएलडी के प्रमुख लगातार मेहनत कर रहे हैं, पिछले एक वर्ष से लगातार चौपाले कर रहे हैं। सर, किस तरीके से देख रहे हैं पश्चिम की सरगर्मी को और लोगों के मिजाज को?
जनता को मौका मिल रहा है। पाँच साल से जिन मुद्दों को लेके हम लोगों को संघर्ष करना पड़ा है, जो झूठे वादे भाजपा ने किए वोटर से, छोटा व्यापारी तंग है, बेरोजगारी चरम पे है, नौजवान सड़क पे आता है तो उसे पीटा जाता है, नौजवान यूनिवर्सिटी में पढ़ता है तो यूनिवर्सिटी में घुस के जो है पुलिस मारती है, फर्जी इनकाउंटर होते हैं, एससी के और महिलाओं के विरुद्ध अपराध बढ़ रहे हैं। तो ये तो एक खास अवसर लोगों को मिला है। और ये चौधरी चरण सिंह जी की कर्मभूमि रही, चौधरी अजीत सिंह जी ने इस क्षेत्र को सींचा, लोगों ने उनको बहुत लाड प्यार दिया। आज उन सब के जाने के बाद और जिस तरह का भी किसान आंदोलन हुआ, एक अवसर मिल रहा है कि हम लोग किसान बनकर वोट करें।
जैसे कि प्रथम चरण के मतदान की नजदीकियां आ रही हैं, बीजेपी के जो केंद्र के बड़े नेता हैं उन्होंने पश्चिम में फोकस कर दिया है और ताबड़तोड़ रैलियां कर रहे हैं और ताबड़तोड़ दौरे कर रहे हैं और आगे भी करेंगे।
पाँच साल क्या किया है, उस वही पैमाना है, आखिरी पल पे आप जाग जाएं और कुछ करें। जैसे योगी जी को पता था कि बिजली पूरे उत्तर भारत में सबसे महंगी UTTAR PRADESH में थी और आम जन बहुत परेशान, कोई मजदूरी कर रहा है परिवार, वो आठ दस हजार रुपए का बिल उन पे आ रहा है, कैसे दे देगा? सिंचाई महंगी थी, किसानों के लिए जो लागत बढ़ रही थी। अब जब चुनाव आया तब वो जागे कि हम छूट देंगे। पांच साल से क्या कर रहे थे? तो आज के मेहनत के कोई मायने नहीं है, जनता देखेगी पांच साल का ट्रैक रिकॉर्ड।
अभी कुछ दिन पहले प्रयागराज में जो है हॉस्टल में घुस के उनके बच्चों को मारा गया, लाठियों से पीटा गया, क्योंकि वो नौकरी मांग रहे थे।
बहुत गलत है। और आप देखिए कि इस तरह का विश्लेषण हो रहा है कि ये राष्ट्र विरोधी ताकतें थीं और उसमें भी कुछ टीचर्स थे जो उनको भड़का रहे थे। अब बेरोजगार को भड़काने की जरूरत है क्या? वो तो पहले ही परेशान है, पहले ही तंग है, तराई तराई मची हुई है, उसे कौन सड़क पे ला रहा है? सरकार ला रही है। दो दो साल, तीन तीन साल तक भर्ती नहीं हो पा रही पूरी, इम्तिहान हो गए तब भी भर्ती नहीं हुई, इम्तिहान देने बच्चा जा रहा है तब पता लग रहा है पेपर लीक हो गया, घर लौटो। तो ये अव्यवस्था है और इसकी जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ डबल इंजन सरकार भारतीय जनता पार्टी पे जाती
योगी सरकार और योगी खुद आरोप लगा रहे हैं कि गठबंधन के सपा और आरएलडी का जो गठबंधन है वो 300 यूनिट फ्री बिजली की बात कर रहे हैं, एमएसपी की बात कर रहे हैं कि हम देंगे, कैसे देंगे, ये जुमला बोल रहे हैं।
है। <laughs> ये हमारा घोषणा पत्र है, सोच समझ के हमने बात रखी है और जो वित्त व्यवस्था है उसकी तरफ क्या चीज़ संभव है वही बातें हम रख रहे हैं।
पश्चिम में किन किन मुद्दों पर?
हम हम, हम पंद्रह लाख की बात नहीं कर रहे जो कह गए थे।
अच्छा, पश्चिम में आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, पश्चिम में किन किन मुद्दों पर आप चुनाव लड़ रहे हैं और गठबंधन के साथ?
यहाँ गन्ने की बड़ी फसल है, चौदह दिन में उनका भुगतान होना चाहिए जो कानून में स्पष्ट प्रावधान है। सरकार ने वादा किया था, नहीं कर पाए, तो ये हमारे लिए एक एजेंडा है। और यहाँ पश्चिमी UTTAR PRADESH की जो विकास की संभावना है उनको हम पूरा करें।
यहाँ एनसीआर क्षेत्र में आप देखेंगे तो असंगठित क्षेत्र के जो उद्योग हैं, छोटे-छोटे कुटीर उद्योग हैं, जहाँ लाखों लोगों को नौकरियाँ मिल रही हैं, उस उद्योग को बचाने की ज़रूरत है, उसे बढ़ावा देने की ज़रूरत है।
एक अंतिम सवाल कि जिस तरीके से जाटों के साथ अभी बैठ के उन्होंने बात करी गृह मंत्री ने, कितना असर आपको लग रहा है, कुछ होगा?
नहीं, क्या है ना, ये सुनते तो है नहीं, ये तो सुनाते हैं। ये उन्होंने तेरह महीने किसानों को बताया तुम्हें कुछ पता नहीं, तुम गवार हो, तुम राष्ट्र विरोधी हो, तुम कानून को समझते नहीं, जानते नहीं, हम तुम्हारे हित के लिए कानून ला रहे हैं। अभी जाटों को बुला के समझा रहे हैं कि तुम जानते नहीं कुछ, हम तो तुम्हें चाह रहे हैं। ऐसा कुछ नहीं है। चंद लोग कहीं दिल्ली में बुलाए गए, बैठक की गई, पहले भी कर चुके हैं। सवाल यह है कि आपको ना मुझे खुश करना, ना चंद लोगों को खुश करना, आपने लोगों के समाज के लिए, सर्व समाज के लिए क्या किया है? मौका दिया, इतनी बड़ी ताकत दी, इतना बड़ा आशीर्वाद दिया, बहुमत की सरकार दी, आज उस जिम्मेदारी से क्यों बच रहे हैं लोग?
इनका नारा है कि 300 के पार हम जाएंगे, क्या जाएंगे?
मुझे संभावना नहीं, नहीं दिख रही। और ऐसी अगर तीन सौ पार की बात होती तो दिल्ली में इस तरह की बैठक नहीं ले रहे होते।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो आरएलडी प्रमुख जयंत जी, जिनका साफ तौर पे कहना है कि 300 पार का नारा भले सरकार दे रही हो, लेकिन अगर ऐसी स्थितियां होती तो गली-गली में लोगों के पास वोट मांगने की जरूरत नहीं पड़ती। कैमरा शिवम मिश्रा के साथ संजय चौहान, BHARat SAMACHar, मुजफ्फरनगर।